नमस्कार, मैं पुलक भट्टाचार्य, एडिशनल कमिश्नर नगर निगम। आइए हम स्क्रूटनी की संपूर्ण प्रक्रिया पर चर्चा करते हैं। स्क्रूटनी के बारे में अब हम बात करते हैं। स्क्रूटनी के बारे में आपको यह जानकारी क्लियर होनी चाहिए कि स्क्रूटनी सिर्फ और सिर्फ आरओ ही कर सकते हैं। जो जिनका नाम फॉर्म वन में लिखा हुआ है केवल वही आर स्क्रूटनी करेंगे। अगर ऐसी कोई परिस्थिति विद्यमान होती है कि किसी भी हालत में अब आरओ स्क्रूटनी नहीं कर सकेंगे, वैसी स्थिति पे इसका उल्लेख किए जाते हुए एक एआरओ को इस कार्य के लिए नियुक्त किया जाएगा और फिर वो एआरओ स्क्रूटनी कर सकेंगे। लेकिन इन इसके अलावा कोई अन्य व्यक्ति किसी भी परिस्थिति में स्क्रूटनी नहीं कर सकेंगे। और इस, अगर कोई आरओ के स्थान पर कोई एआरओ भी स्क्रूटनी का कार्य करते हैं तो ऐसी स्थिति में इसकी सूचना तत्काल डीओ को दिया जाना आवश्यक होगा। जैसा कि आपको मालूम है कि भारत निर्वाचन आयोग द्वारा जो मतदान पूरे इलेक्शन का कार्यक्रम घोषित किया जाता है, उस कार्यक्रम में भी स्क्रूटनी की तारीख का उल्लेख रहता है, परंतु उसमें स्क्रूटनी के स्थान का उल्लेख नहीं रहता है। तो ये डिस्क्रिप्शन आरओ का है या डीओ का है कि स्क्रूटनी का स्थान क्या नियत किया जाएगा, परंतु इस और परंतु ये ध्यान देना है कि फॉर्म वन जो जारी किया जाएगा नोटिस बोर्ड में नॉमिनेशन प्रारंभ होने के दिन, उसमें भी स्क्रूटनी के स्थान और समय का उल्लेख रहेगा। साथ साथ जब आप नॉमिनेशन पेपर रिसीव करेंगे तो उनको जो पावती देंगे भाग छः में, उस पावती में भी निश्चित रूप से आपको यह उल्लेख करना पड़ेगा कि स्क्रूटनी कितने बजे किस स्थान पर कितने तारीख को होगी। स्क्रूटनी की जो प्रक्रिया है, मैं आपको आप एक बार पहले बता चुका हूँ कि ये क्वासी जुडिशियल प्रक्रिया है और आरओ को, आरओ यहाँ पर स्टेटस ऑफ कोर्ट उनको नहीं है, परंतु फिर भी प्रक्रिया जो है क्वासी जुडिशियल है और नॉमिनेशन पेपर की समरी इंक्वायरी करने का अधिकार उनको है। आ, ये बात ध्यान देंगे कि स्क्रूटनी के समय जो भी वहाँ पर मौजूद है उन सबको यह अधिकार है कि वह प्रत्येक फॉर्म का अवलोकन कर सके। यहाँ अवलोकन करने से आशय है कि वह नॉमिनेशन पेपर को या अन्य उसके साथ संलग्न दस्तावेजों को दूर से देख सके। किसी को भी यह छूट नहीं दी जाएगी कि वो नॉमिनेशन पेपर को अपने हाथ में ले सके। कृपया सतर्क रहेंगे। अगर नॉमिनेशन पेपर आप किसी को हाथ में देते हैं और कोई नॉमिनेशन पेपर किसी के द्वारा फाड़ दिया जाता है या गुमा दिया जाता है, छुपा लिया जाता है, तो ऐसी स्थिति पे जो परिस्थिति विद्यमान होगी वह बहुत ही कठिन होगी। इसलिए कृपया उनको देखने दे, परंतु हाथ से हैंडल करने के लिए नहीं, नहीं दिया जाएगा। यहाँ पर यह और ध्यान देना है कि हमको हर नॉमिनेशन पेपर का एक के बाद एक स्क्रूटनी कर, करना है। हर नॉमिनेशन पेपर का, किसी भी कैंडिडेट चर का स्क्रूटनी नहीं कर, नहीं करेंगे, एक एक नॉमिनेशन पेपर लेते जाएंगे और उस नॉमिनेशन पेपर की स्क्रूटनी करते चलेंगे। यहाँ पर यह ध्यान देना है कि अगर किसी प्रत्याशी का एक नॉमिनेशन पेपर एक्सेप्ट कर लिया जाता है तब भी उसके सभी अन्य नॉमिनेशन पेपर की स्क्रूटनी करना हमारे लिए आवश्यक होगा। यह मैं आपको पहले एक बार बता चुका हूँ कि यह इसलिए भी ज़रूरी है कि हो सकता है कि उसने पहला नॉमिनेशन पेपर निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में भरा हो और दूसरा नॉमिनेशन पेपर उसने राजनीतिक दल की तरफ से भरा हो। ऐसी स्थिति में उनके राजनीतिक पहले अगर आप नॉमिनेशन पेपर को एक्सेप्ट करके दूसरे नॉमिनेशन पेपर को छोड़ देंगे तो ऐसी स्थिति पे वो निर्दलीय हो जाएंगे, जबकि वो बाद में फॉर्म ए बी ला करके दे चुके हैं, इसलिए उनका जो स्टेटस है चुनाव लड़ने का वो बदल चुका है। तो इसलिए इसको आपको ध्यान रखने के लिए यह ज़रूरी है कि आप उनके सभी नॉमिनेशन पेपर का की स्क्रूटनी करें और नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट होगा। अगर किसी ने चार नॉमिनेशन पेपर भरे हैं और चारों रिजेक्ट हो गए तो वैसी स्थिति पे उनका कैंडिडेचर जो है निरस्त हो जाएगा। लेकिन अगर चार में से दो नॉमिनेशन पेपर एक्सेप्ट हैं तो ऐसी स्थिति पे उनका कैंडिडेचर बरकरार रहेगा। अगर जब भी आप किसी का नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट करेंगे तो आपको ये ध्यान देना है कि उसमें आपको कारण लिखना पड़ेगा। आप किसी भी व्यक्ति का नॉमिनेशन पेपर आप जब आप एक्सेप्ट करते हैं तो आपको कारण लिखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उसमें सभी दस्तावेज पूर्ण हैं, इसीलिए आप उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप किसी का नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट करते हैं तो ऐसी स्थिति पे आपको पूरा कारण उसमें लिखना पड़ेगा कि आपने उसमें किस कारण से उस नॉमिनेशन पेपर को रिजेक्ट किया। यहाँ और इम्पॉर्टेंट है कि अगर आपने आप किसी का नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट कर रहे हैं तो ऐसी स्थिति पे आपको अपॉर्चुनिटी ऑफ हियरिंग भी उनको देनी पड़ेगी कि आपको उनसे पूछना पड़ेगा कि आपके जो आप जिस जिन आधारों पर उनके नॉमिनेशन पेपर को निरस्त करने जा रहे हैं उनका कोई काउंटर उनके पास है क्या। अगर आप किसी को किसी की जाति के आधार पर नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट कर रहे हैं तो आप उनको अवसर देंगे कि वो जाति का प्रमाण पत्र प्रस्तुत कर दें। वो जाति का प्रमाण पत्र अगर प्रस्तुत करेंगे तो वैसी स्थिति में उनका नॉमिनेशन पेपर एक्सेप्ट किया जाएगा। अगर आप उम्र के आधार पर किसी का नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट कर रहे हैं, अगर आप ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के आधार पर नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट कर रहे हैं, अगर आप सिटीजनशिप के आधार पर नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट कर रहे हैं, अगर आप फ्लूनेस अनसाउंड माइंड के आधार पर, इंसॉल्वेंट के, के आधार पर, कोई भी आधार हो जिसके आधार पर आप नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट कर रहे हैं तो आपको उनसे पहले पूछना पड़ेगा अगर आप किसी की आपत्ति के आधार पर नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट कर रहे हैं, किसी दूसरे प्रत्याशी की ने आपत्ति किया तो आपको उस आपत्ति, जो आपत्ति उन्होंने प्रस्तुत की उस आपत्ति से प्रत्याशी को अवगत कराना पड़ेगा कि आपके लिए ये आपत्ति आई है और आप इसका जवाब प्रस्तुत करें। उसके लिए आप स्क्रूटनी के समय को, उनके स्क्रूटनी के समय को आप आगे भी बढ़ा सकते हैं और आगे बढ़ाते हुए आप अपनी प्रक्रिया को बाकी लोगों के नॉमिनेशन पेपर जांच की प्रक्रिया को जारी रखेंगे और उस मामले को आगे के लिए पोस्टपोन कर देंगे। आप स्वयं भी एक बात और ध्यान दें, बहुत से हमारे अधिकारियों का ये ऐसा सोचना रहता है कि जब तक आपत्ति नहीं आए तब तक आपको आवश्यक नहीं है कि आप नॉमिनेशन पेपर पे कोई किसी प्रकार का निर्णय लें। लेकिन आपको ये ध्यान देना है कि अगर कोई 24 वर्ष का व्यक्ति है जिसने नॉमिनेशन पेपर फाइल कर दिया है, त्रुटिवश फाइल कर दिया है, बाकायदा लिख कर फाइल कर दिया है कि मेरी उम्र 24 वर्ष है, तो यहाँ पर आपको सुओ मोटो निर्णय लेना है कि आप उसका नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट करेंगे। क्योंकि अगर आप नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट नहीं करेंगे तो एक 24 वर्ष का व्यक्ति विधानसभा में अगर वो जीत गए तो 24 वर्ष के व्यक्ति जो 25 वर्ष की जो संवैधानिक बाध्यता है, कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन है, उस वही टूट जा रहा है। तो ऐसी स्थिति पे आरओ के ऊपर भी कार्रवाई हो सकती है। इसलिए आरओ को हमेशा सतर्क रहना है कि सुओ मोटो डिस्क्वालिफिकेशन भी बनते हैं जो आपको देखने हैं। पर्सन कौन कौन स्क्रूटनी के समय वहां मौजूद रह सकता है, तो कैंडिडेट खुद मौजूद रह सकते हैं, उनके इलेक्शन एजेंट में रह सकते हैं। इलेक्शन एजेंट से आशय जिसको उसने बाकायदा एजेंट के रूप में नियुक्त किया है। आप एक इलेक्शन एजेंट का फॉर्म आता है, उस इलेक्शन एजेंट के फॉर्म को जब वो भर के देंगे, आप उनको इलेक्शन एजेंट के रूप में मान्यता देंगे, वह अंदर आ सकते हैं। वन, उनका एक प्रस्तावक अंदर आ सकता है, कोई भी एक प्रस्तावक, one of the person authorise by the candidate, यानी वन प्लस थ्री जो है अंदर आ सकते हैं अथराइज। चौथा व्यक्ति अथराइज। आजकल ये देखने में आ रहा है कि सभी व्यक्ति अपने वकील को लेकर के आते हैं और वो वकील जो है one of the person authorise by the candidate, इस आधार पर वो वकील अंदर आ सकते हैं। यहाँ यह ध्यान देंगे कि वन प्लस थ्री आने की बात है, वह एक अलग इशू है, इससे ज़्यादा लोग तो नहीं आ सकते। पर दूसरा है कि अगर कोई नहीं आना चाहता तो ज़बरदस्ती भी नहीं है कि कोई प्रत्याशी स्क्रूटनी के दौरान आए ही, आना चाहिए। इसलिए लोगों को बता देना चाहिए कि ओवर कॉन्फिडेंस में न रहे। अगर वो नहीं आएंगे और कोई उनके नाम पर, उनके कैंडिडेचर पर आपत्ति करेंगे तो वैसी स्थिति पर जवाब कौन देगा। इसलिए सभी कैंडिडेट को ये बताना चाहिए कि आपकी तरफ से किसी न किसी को आना चाहिए। लेकिन ये, ये भी ये नियम में स्पष्ट है।
कि प्रेजेंस ऑफ कैंडिडेट और his representative are not mandatory at the time of scrutiny. अगर नहीं आते उनको पूर्ण विश्वास है कि उनका नॉमिनेशन पेपर सही है, या हो सकता है उनको पूर्ण विश्वास है कि मेरा नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट हो ही जाएगा, मेरे जाने से भी कुछ नहीं होगा, गलती से मैंने गलत नॉमिनेशन पेपर डाल दिया है और अब उनको आने का कोई औचित्य नहीं है, उन्होंने पेमेंट ही जमा नहीं कराया जो अपना नाम निर्देशन की राशि है, तो अब वो तो एक्सेप्ट हो नहीं सकती, तो इसलिए नहीं आया, तो लेकिन आने की बाध्यता अब नहीं है। Even if none of present, अगर कोई भी नहीं आते हैं तब भी उनके नॉमिनेशन पेपर की स्क्रूटनी की जाएगी और निर्णय लिया जाएगा। मैंने आपको करीब करीब सब ये वाली बातें बता दी कि एक के बाद एक हम स्क्रूटनी करेंगे, सभी नॉमिनेशन पेपर की एक स्क्रूटनी की जाएगी, एक एक्सेप्ट हो जाएगा तब भी बाकी की स्क्रूटनी की जाएगी। आप सुओ मोटो आपत्ति भी कर सकते हैं, लेकिन आप जब भी रिजेक्ट करेंगे किसी का नॉमिनेशन पेपर तो कारण जरूर लिखेंगे उसमें। अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले जब भी आपको ये ध्यान देना है कि अगर कोई भी आपत्ति आती है, किसी के भी नॉमिनेशन पेपर पर कोई आपत्ति आती है, तो वैसी स्थिति पे वहाँ पर सुनवाई का मौका दिया जाएगा। साथ साथ ये आपत्ति किसी कैंडिडेट के द्वारा भी हो सकती है, आपके द्वारा भी हो सकती है, दोनों ही स्थिति पे सुनवाई का मौका दिया जा जाएगा। अगर प्रत्याशी जो है जिनके विरुद्ध आपत्ति आई है, अगर वो चाहते हैं कि उनको समय दिया जाए तो उनको समय भी दिया जा सकता है। ये समय जो होगा maximum up to second day after the day of scrutiny है, यानी normally the last date of withdrawal of the candidature, नाम वापसी की अंतिम तिथि तक ये समय सीमा उनको दी जा सकती है कि आप ये ये दस्तावेज, ये आपत्ति आई है, ये दस्तावेज आप उस समय नाम वापसी की अंतिम समय सीमा तक आप अपना दस्तावेज जमा कर सकते हैं। Scrutiny in such case has to be completed by 11 A M on the day. जो नाइन ए एम है वहाँ उस तारीख तक जो है स्क्रूटनी पूरी होगी। उनका नॉमिनेशन पे न, और बाकी स्क्रूटनी जारी रहेगी, बाकी प्रत्याशियों की उनकी स्क्रूटनी को रोक दिया जाएगा और एडजर्न करते हुए उनको समय दिया जाएगा। एक बात और ध्यान देनी है, अगर हम किसी व्यक्ति का नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट करते हैं तो इसका कारण लिखा जाएगा। सिर्फ अस्वीकृत लिखने से हमको इलेक्शन पिटीशन में बहुत बड़ी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि आपका निर्णय अंतिम निर्णय है, आपके निर्णय के ऊपर कोई भी अन्य ऊपर निर्णय नहीं हो सकता, परंतु आपको अपना निर्णय आपका आदेश स्पीकिंग होना चाहिए। स्पीकिंग आदेश की प्रति उसको तत्काल उपलब्ध करानी है, वह उनके उनके मांगने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप किसी के Nomination पेपर को रिजेक्ट करेंगे तो जो कारण आप दर्शाते हुए Nomination पेपर रिजेक्ट करेंगे, इसकी प्रति आप उनको उपलब्ध कराएँगे। यहाँ यह ध्यान देना है कि आपके आदेश को लेकर के वह सिर्फ चुनाव की संपूर्ण प्रक्रिया समाप्त होने के बाद इलेक्शन पिटीशन में ही जा सकते हैं। इसलिए कृपया अपने आदेश की प्रति अपना आदेश सही रखें, पूरे नियम कानून के अनुसार लिखें और उसके बाद उसकी प्रति उनको जरूर प्रदान कर दें। मैं आपको फिर से ग्राउंड्स बताना चाहूँगा। एक बार मैं आपको बता चुका हूँ कि किन किन आधारों पर आप Nomination पेपर किसी का रिजेक्ट कर सकते हैं। पहला है कि नॉन क्वालिफाइड और इज़ डिसक्वालीफाइड. इस दो चीज़ें हैं, या तो नॉन क्वालिफाइड हो या डिसक्वालीफाइड हो। कौन सी तारीख हो, वो तारीख होगी डेट ऑफ स्क्रूटनी की। सेकंड है कि Nomination पेपर पे कैंडिडेट के हस्ताक्षर ना हो। थर्ड है कि उस पे उतने प्रस्तावकों के हस्ताक्षर ना हो जितने प्रस्तावकों की आवश्यकता हो। अर्थात अगर किसी ने किसी पार्टी के तरफ से Nomination पेपर भरा है तो निश्चित रूप से उनको, अगर वो नेशनल पार्टी है या उस राज्य के जिस राज्य में चुनाव हो रहा है स्टेट पार्टी है, तो एक प्रस्तावक चाहिए, तो एक प्रस्तावक के हस्ताक्षर होने चाहिए। कोई निर्दलीय हो या कोई अनरिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टी हो या कोई दूसरे राज्य की पॉलिटिकल पार्टी हो जो इस राज्य में रिकॉग्नाइज नहीं हो, तो उनको 10 प्रस्तावकों के हस्ताक्षर चाहिए। अगर 10 प्रस्तावकों के हस्ताक्षर नहीं है तो ऐसी स्थिति पे Nomination पेपर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। या इन प्रस्तावकों में से किसी प्रस्तावक का वोटर लिस्ट पे नाम नहीं हो तो भी Nomination पेपर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आप रिजेक्शन का आ, कारण है। सिक्योरिटी डिपॉजिट की राशि जमा नहीं कराई गई है तो ये Nomination पेपर रिजेक्ट करा दिया जाएगा। Certified extract copy of electoral rolls जमा नहीं कराया गया है। अगर कोई प्रत्याशी दूसरे कंस्टिट्यूएंसी का मतदाता है, फिर से ध्यान देंगे, अगर कोई प्रत्याशी दूसरे कंस्टिट्यूएंसी का जहां वो चुनाव लड़ रहा है उससे अलग किसी कंस्टिट्यूएंसी का आ, मतदाता है, तो ऐसी स्थिति पे उसके लिए यह मैंडेटरी है कि वह certified extract of entry of electoral roll प्रस्तुत करे। अगर वह प्रस्तुत नहीं करेंगे तो ऐसी स्थिति में चेक लिस्ट में उनको लिख करके दिया जाएगा कि आप इतने तारीख तक जमा कराएं, और अगर वो जमा नहीं कराएंगे तो उनका Nomination पेपर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। देखिए, कोई भी Nomination पेपर रिजेक्ट करने का आधार मूल आधार हो, दो ही हो सकते हैं कि वो सब्सटेंशियल कैरेक्टर का मिस्टेक है कि नहीं। अगर कोई Nomination पेपर जो आप रिजेक्ट कर रहे हैं सब्सटेंशियल कैरेक्टर का मैटर नहीं है तो कृपया उसको रिजेक्ट नहीं करेंगे। अगर एफिडेविट सबमिट हुआ है, एफिडेविट सबमिट हुआ है, आपने उनको प्रॉपर सूचना दी है कि आपके एफिडेविट में ये ये पूरे कॉलम अधूरे पड़े हुए हैं और आप इतने तारीख तक जमा करें, उसके बाद भी वो जमा नहीं करते हैं तो ऐसी स्थिति में ये सब्सटेंशियल कैरेक्टर की त्रुटि मानी जाएगी। लेकिन बहुत सी ऐसी छोटी-छोटी गलतियाँ होती है, जैसे कोई व्यक्ति किसी पार्टी से बाकायदा पार्टी का नाम लिखे हैं परंतु उन्होंने चुनाव चिन्ह नहीं मांगा है, कोई निर्दलीय प्रत्याशी हैं वो कोई चुनाव चिन्ह नहीं मांग रहे हैं, तो कोई चुनाव चिन्ह नहीं मांगना सब्सटेंशियल कैरेक्टर का मैटर नहीं है। तो इन ग्राउंड्स पे कभी किसी का Nomination पेपर रिजेक्ट नहीं किया जाएगा। इसलिए कृपया ये ध्यान दें, अगर किसी का नॉमिनेशन, किसी का नाम आ, और वोटर लिस्ट का नाम और उनका खुद के नाम में थोड़ा क्लेरिकल एरर है, तो सिर्फ इस क्लेरिकल एरर के आधार पे Nomination पेपर रिजेक्ट नहीं किया जाएगा। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट वो है नहीं, परंतु उनको मालूम ही नहीं कि कानून क्या है और उन्होंने अपने आप को खुद ही ऑफिस ऑफ प्रॉफिट लिख दिया है, लेकिन वो आपको मालूम है कि वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं है और बाकायदा उनसे पूछेंगे तो बताए कि हमको तो नहीं मालूम था। आ, हमारे सामने नज़र में भी ऐसी घटनाएं आई हैं जब लोगों ने जो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के थे ही नहीं, परंतु वो किसी शासकीय छोड़ किसी जनप्रति किसी प्रकार के जनप्रतिनिधि थे, तो उन्होंने सोचा कि उनको ये बात लिखनी चाहिए, तो उन्होंने अपने आप को ऑफिस ऑफ प्रॉफिट लिख दिया। तो ऐसी स्थिति पे उनके लिखने के आधार पे Nomination पेपर रिजेक्ट नहीं किया जाएगा, ये ध्यान देंगे। देखिए, प्रतिदिन फॉर्म तीन बनाना है। जब स्क्रूटनी कंप्लीट हो जाएगी, स्क्रूटनी पूरी होने के बाद में फॉर्म फोर बनाया जाएगा। फॉर्म फोर बनाने में मैंने आपको बताया कि फॉर्म फोर है preparation of list of validly nominated candidates. Validly nominated candidates की लिस्ट फॉर्म फोर में बनेगी। तो फॉर्म फोर बनाने में तीन पार्ट रहेगा फॉर्म फोर का। पहला recognise national and state political parties, part one रहेगा, जो अल्फ़ाबेटिकली उसके नाम को लिखेंगे। अल्फ़ाबेटिकली से मेरा आशय देवनागरी लिपि। Registered unrecognised political parties including state parties of other state, ये पार्ट टू में रहेगा और पार्ट थ्री में इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स रहेंगे। ये तीनों प्रकार के नामों को आप देवनागरी लिपि में जमा करते हुए फॉर्म फोर बनाएंगे। यहाँ ये ध्यान देंगे, विशेष रूप से ध्यान देंगे, अगर आपने किसी की स्क्रूटनी को एडजर्न किया है तो तो भी आप फॉर्म फोर बना लेंगे, फॉर्म फोर बना करके भेज देंगे और नीचे टीप लिखेंगे कि अभी इनकी इनकी स्क्रूटनी शेष है, क्योंकि अभी स्क्रूटनी का समय दो दिन बचा हुआ है। तो ऐसी स्थिति पे जब आपके नाम वापसी की समय सीमा समाप्त हो जाएगी, उस समय आप तक आप अपनी स्क्रूटनी कंप्लीट कर लेंगे और स्क्रूटनी कंप्लीट करके आप अगर किसी के नाम को आप एडजर्न किया हुआ है कि उनका नॉमिनेशन पेपर एक्सेप्ट होगा या रिजेक्ट होगा, अगर एक्सेप्ट होगा तो वो फॉर्म फोर में वो नाम जुड़ जाएगा और रिजेक्ट होगा तो वो फॉर्म फोर में नाम वहाँ पर है ही नहीं, क्योंकि आपने उसको अभी वहाँ पर ऐड नहीं किया है। इसलिए कृपया फॉर्म फोर आपको तुरंत बनाना है जैसे ही स्क्रूटनी समाप्त होगा, लेकिन इसमें संशोधन किया जाना संभव है। फॉर्म फोर जब आप बनाएंगे तो कृपया देवनागरी लिपि में जमाने के लिए जो देवरा देवनागरी स्क्रिप्ट होती है उसमें शिक्षा विभाग का एक सर्कुलर है, उस सर्कुलर में यह स्पष्ट लिखा दिया हुआ है कि किस तरह से नामों को जमाया जाता है, किस तरह से सीक्वेंस बनाया जाएगा। कृपया उसका पालन करें। अगर कोई सम्मान सूचक नाम जिस तरह से लोग लगाते हैं, डॉक्टर, हाजी, इस तरह के सामने ऑनरिफिक, एकेडमिक, हेरिडिटरी या प्रोफेशनल, इस तरह की चीज़ है जिनका प्रयोग करते हैं, हेरिडिटी में यूज़ करते हैं, अपने वंशजों से जो चला आ रहा है वो ऐसी चीज़, या एकेडमिक कोई चीज़ हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, इस तरह का कोई प्रयोग करते हैं, सम्मान सूचक कोई बातें प्रयोग करते हैं, तो उनको उनको लिखा तो जरूर जाएगा, परंतु उनको जमाते समय, क्रम जमाते समय जो हम अल्फ़ाबेटिकल क्रम जमाएंगे देवनागरी लिपि में, वहाँ पर उसको हटा दिया जाएगा। तो इसलिए इस बात का ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर किस तरह से जमाना है। साथ साथ मैं ये भी कहूँगा, अभी से आपको इसकी तैयारी कर लेनी है कि अगर कोई व्यक्ति अपना नाम पी के शर्मा लिखता है तो वैसी स्थिति में उसका नाम शर्मा के श से लिखा जाएगा, लेकिन अगर कोई प्रफुल्ल कुमार शर्मा लिखते हैं तो प्र से लिखा जाएगा। अगर कभी भी नाम और संयुक्ताक्षर हैं तो निश्चित रूप से संयुक्ताक्षर पीछे होंगे। अगर कोई पराग है और प्रफुल्ल है तो निश्चित रूप से पराग ऊपर रहेंगे और प्रफुल्ल नीचे रहेंगे। ये हमेशा आप ध्यान देंगे कि संयुक्ताक्षर हमेशा मूल अक्षर के नीचे रहेंगे और अगर कोई सामने एब्रीवेशन का प्रयोग करते हैं तो एब्रीवेशन वाले पार्ट को हमेशा हटा दिया जाएगा। ये कुछ बातें हैं और जिन, जिनके आधार पर आपको इस पे और भी गाइडेंस की ज़रूरत होगी। हाँ, लगभग हर ज़िले में इसके संबंध में हिंदी के जो प्रोफेसर्स रहते हैं उनको अगर आप बुला करके अल्फ़ाबेटिकली जमाने की कोशिश करेंगे, आप अपनी डिक्शनरीज को देखेंगे कि उसमें कैसे जमा रहता है, तो आप आसानी से ये काम कर सकेंगे। तो कृपया अल्फ़ाबेटिकली जमाने का काम ज़रूर करें। ये इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि कई बार ये विवाद आता है कि जानबूझ करके ईवीएम में जो बैलेट पेपर लगाया गया है उस बैलेट पेपर में किसी के नाम को ऊपर पहुंचाने की या नीचे किया गया है, ऊपर इनका नाम आना था, नीचे इनका नाम आना था, इस इन बातों को लेकर के कई बार विवाद होता है। लोग अपने नाम को ऊपर लाने के लिए ऑनरिफिक टाइटल्स भी लगाते हैं कि उनका नाम ऊपर आ जाए तो उनको नियम से जानकारी देनी पड़ेगी कि आपका नाम इस कारण से यहाँ पर मतदा जो ईवीएम मशीन में जो बैलेट पेपर लगाया गया है उसमें है। तो इसलिए ये भी एक इम्पोर्टेंट काम है जिसको लेकर बहुत विवाद हो सकता है, इसलिए कृपया इस काम को लेकर के ध्यान दें। पिछले हमारे एक्सपीरियंस हैं कि बहुत जगह ऐसी घटनाएं हुई कि लोगों ने आरोप लगाया कि हमारे नाम को जानबूझ करके पीछे किया गया, जबकि हमारा नाम इस क्रम इस तरीके से ऐसे ऊपर आना था। इसलिए कृपया इसको ध्यान दें। यहाँ ये भी ध्यान दें कि आ, अब कई जगह पे ये परंपरा प्रथा भी चल रही है कि जो मुख्य कैंडिडेट रहते हैं उस विधानसभा के, उनके सम नाम के समान नाम के लोगों को भी चुनाव में खड़ा कराया जाता है, या कई प्रकार बार लोग भी पॉपुलर होने के लिए उसी नाम के लोग चुनाव में अपना नॉमिनेशन पेपर फाइल करते हैं। तो ऐसी स्थिति पे समान नाम के लोग अगर नॉमिनेशन पेपर भर देंगे तो सबसे पहले तो ये अलग हो जाएगा कि अगर एक हमारा मूल प्रत्याशी है जो पार्टी से फॉर्म भरे हुए हैं तो वो पार्टी वाले खंड में चले जाएंगे, निश्चित रूप से जो निर्दलीय हैं वो नीचे चले जाएंगे, तो वहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है। परंतु अगर निर्दलीय में तीन चार नाम समान हो गए तो वैसी स्थिति पे उनको उनके पिता के नाम से, फिर उनके पते के नाम से या फिर उनके पेशे से उनको अलग-अलग किया जा सकता है। उनके पूछ उनसे पूछ करके अलग किया जा सकता है कि किस तरह से आपको हम अलग करें आपके नाम से, फिर उसको अल्फ़ाबेटिकल जमाया जा सकता है। कि जो वैलिडली नॉमिनेटेड कैंडिडेट की आप सूची बनाएंगे इसको तुरंत आपको सीओ कार्यालय में भेजना है, लेकिन यहाँ पर इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन करके भी आपको भेजना है। यहाँ यह ध्यान देंगे, सावधान रहेंगे कि आप तुरंत भेज देंगे, लेकिन अगर आपके यहाँ कोई एडजर्न रखा गया है तो वैसी स्थिति में परिवर्तित भी आपको भेजना पड़ेगा, इसलिए कृपया इस बात का ध्यान रखेंगे। बहुत ही इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि कभी भी जब आप स्क्रूटनी करने जा रहे हैं तो सामने किसी को ऐसा प्रतीत नहीं होना चाहिए कि आप किसी के इन्फ्लुएंस में हैं। आपका निर्णय जो होगा वो पूर्णतः आपका निर्णय होगा और इसलिए कृपया जो भी तैयारी आपको करनी है कृपया पूर्व से कर लें। तत्काल उसी समय पे आप किसी से सलाह लेंगे, किसी से फ़ोन में जानकारी लेंगे। अगर सिर्फ फ़ोन में आप नॉलेज लेंगे किसी से तो भी सामने वाले को यह प्रतीत होगा आप, आप दूसरे बड़े वरिष्ठ अधिकारियों से, अपने साथी अधिकारियों से भी अगर आप फ़ोन करके पूछेंगे तो भी उनको यह प्रतीत होगा कि आप बाहर से इन्फ्लुएंस्ड हैं, आप किसी प्रकार के निर्णय पे पहुंचना चाहते हैं, उनके अगेंस्ट में, उनके कोई किसी के पक्ष में पहुंचना चाहते हैं। तो इस तरह की कोई कार्रवाई नहीं होना चाहिए। अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन है तो ये सारे कन्फ्यूजन आपको स्क्रूटनी से पहले ही दूर कर लेना चाहिए, क्योंकि निर्णय सिर्फ और सिर्फ आपका होगा। इसलिए कृपया इस बारे में ध्यान दें कि आप किसी भी प्रकार के प्रभाव में आपको एक, एक स्वयं भी आपको किसी को फ़ोन करके उस समय तत्काल नहीं पूछना है। दूसरा, इसके विपरीत भी कहता हूं कि अगर आपको कोई प्रभाव डालने की कोशिश कर रहे हैं स्क्रूटनी में तो ये भी बिल्कुल कदापि जायज़ नहीं है। आप जिस कुर्सी पे आप आरओ की बैठे हुए हैं वहाँ पर आपके, आपके ऊपर किसी प्रकार का इन्फ्लुएंस कदापि नहीं होना चाहिए। यहाँ पर आप ध्यान देंगे कि अगर कोई भी आपत्ति आ रही है तो रीज़नेबल अपॉर्चुनिटी देना है, टाइम देना है कि उनको कि वो अपना पक्ष प्रस्तुत कर सकें और साथ-साथ उन, उनको ऑब्जेक्शन की रिप्लाई करने का भी अवसर देना चाहिए कि वो लिखित में रिप्लाई कर सके। उनको समय देंगे, एडजर्न कर देंगे स्क्रूटनी को, उनसे उनका लिखित जवाब लेंगे। लिखित जवाब लेने के बाद में आप अपना लिखित ऑर्डर पास करेंगे। अपने सभी डाउट्स को पहले क्लियर कर लेंगे, जो लीगल डिवीजन है Election कमीशन के, वहां से आप क्लियर कर सकते हैं पहले, before the start of scrutiny आप क्लियर कर सकते हैं। कृपया ध्यान दें। एक और सबसे बड़ी बात जिसके बारे में आयोग के भी स्पष्ट निर्देश हैं कि अगर किसी प्रकार की शंका विद्यमान है तो बेनिफिट ऑफ डाउट हमेशा प्रत्याशी को दिया जाना है, क्योंकि यह तय कर, आपको नहीं करना चाहिए कि कौन व्यक्ति चुनाव लड़ेगा और कौन व्यक्ति चुनाव नहीं लड़ेगा। कृपया पब्लिक जनता के बीच में, मतदाताओं के बीच में उनको जाने दीजिए। तो अगर आपको शंका है, बेनिफिट ऑफ डाउट हमेशा प्रत्याशी को दिया जाएगा। अगर किसी भी प्रकार का डाउट विद्यमान है तो कृपया इस बात का ध्यान रखेंगे। अंतिम स्क्रूटनी पे अंतिम कुछ आ, मेरी सलाह है कि किसी भी समय में किसी भी प्रकार का टेलीफोनिक कंसल्टेशन जो है आपको नहीं करना चाहिए किसी भी व्यक्ति से। जो जो वहाँ कमरे में नहीं है, ऐसे व्यक्ति से किसी भी प्रकार का टेलीफोनिक चर्चा आप कृपया वहाँ से स्क्रूटनी के समय सबके सामने बैठ कर के ना करें कि ये सही है कि ये सही है, क्योंकि ये आपको किसी से पूछने का कोई अधिकार वहाँ से नहीं है। ये आपको जो काम करना है, अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न है तो आप कृपया सब पहले करके रखें। सेकंड, आपको रीजनेबल अपॉर्चुनिटी देना है। तीसरा, रॉन्गफुल रिजेक्शन कदापि नहीं करेंगे। चौथा, स्पेशल ट्रीटमेंट किसी भी कैंडिडेट को नहीं देंगे। जो ट्रीटमेंट, जो सबकी व्यवस्था है वहाँ पर वो समान व्यवस्था होगी, किसी भी, चाहे वो आ, किसी भी पार्टी के हों, रूलिंग पार्टी के हों। यहाँ ये एक बात ध्यान देंगे, अगर आप जनरल इलेक्शन करा रहे हैं तो स्थितियाँ काफ़ी हद तक सामान्य होती है। जनरल इलेक्शन में एक साथ सब जगह चुनाव होते हैं, तो जो प्रत्याशी होते हैं वो चारों तरफ बटे हुए होते हैं, सब अपने अपने यहाँ काम करते रहते हैं, तो ऐसी स्थिति पे आपके ऊपर प्रेशर कम रहता है। लेकिन जब आप बाई इलेक्शन में रहते हैं तो वैसी स्थिति पे पूरे राज्य के सभी पार्टियों के जो लीडर्स हैं वो उस वहीं पर फोकस्ड हो जाते हैं। तो ऐसी स्थिति पे अलग-अलग प्रकार की समस्या आपको आ सकती है। तो बाई इलेक्शन में कृपया सावधान रहना चाहिए और आपको किसी भी व्यक्ति को स्पेशल ट्रीटमेंट कभी भी नहीं देना चाहिए। आपके लिए प्रत्याशी हैं और सभी प्रत्याशी बराबर हैं।